नमस्कार students, welcome to my YouTube channel maths Amar Jha. आज का क्वेश्चन ऑफ A DAY है दिनांक 4 जुलाई 2023 के लिए क्लास दसवीं के लिए जो Mission Mathematics के तहत क्वेश्चन ऑफ A DAY आया है, आइए उसको देखें। इसमें दिया हुआ है 40 और 126 का एच सी एफ ज्ञात करें। तो 40, यदि उस विधि से करें तो लंबा हो जाएगा यहाँ पे करना। आप 40 का प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए, 40, तो देखिए किस टेबल से जा रहा है, 2 से जा रहा है तो ये हो गया 20, फिर 2 से जा रहा है तो यह हो गया 10, फिर 2 से जा रहा है तो यह हो गया 5, 5 इज प्राइम नंबर। तो ऐसे लिखें। अब 126 के लिए लिख सकते हैं, 2 से जाएगा तो 63, फिर ये 3 का नियम क्या कहलाता है, देखिए वैसे 7 से जा रहा है आपको पता है, लेकिन 3 से 2 के बाद 3 का देखिए 3 के लिए क्या है, सभी का जोड़ 3 से कटना चाहिए, तो 3 और 6 9 है, 3 से कट रहा है तो यह हो गया 3 से जाएगा तो ये, अ, 21, फिर 3 ये हो गया 7 और 7 इज प्राइम नंबर। तो इस तरह, अ, अ, सॉरी, इस तरह से 40 के ब-, अ, बदले हम लिख सकते हैं forty, forty is equal to two into two into two into five, two into two into two into five. और इसके लिए लिख सकते हैं 126 के लिए two into three into three into seven. तो दोनों में क्या कॉमन है देख रहे हैं, सिर्फ ये कॉमन है। तो यहाँ पे एच सी एफ जो लिखेंगे, जो दोनों में कॉमन है 2 है, तो ये हो गया इसका एच सी एफ। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।